Hello friends, welcome to Radha kitchen Tadka. आज हम बनाएंगे नवरात्रि स्पेशल पेडा रेसिपी, जिसे आप पंद्रह दिन तक भी स्टोर कर कर रख सकते हैं। इसे बनाएंगे आंगनबाड़ी में मिलने वाले सूखे दूध से। बहुत ही सुंदर और स्वादिष्ट पेड़े बनकर तैयार होंगे। आइए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए गैस के ऊपर रख दिए एक कढ़ाई। इसके अंदर डालेंगे हम एक गिलास दूध। दूध आप फुल फैट भी ले सकते हैं, जो भी दूध आपके पास हो वो आप ले सकते हैं। इसके अंदर दो चम्मच डाल दिया है मैंने देसी घी, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और दो कप डाल दिया है milk powder जो आंगनबाड़ी में मिलता है, उसी milk powder का इस्तेमाल किया है मैंने। एक कप मैंने पहले डाल दिया था, वो वीडियो शूट नहीं होने पाई, और दूसरा कप अभी डाला है। इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। हल्का सा गर्म हो जाएगा दूध, तभी ये बिल्कुल अच्छी तरह से लम्स फ्री हो जाता है। milk powder बहुत अच्छी तरह से मिल जाता है। ये देखिए कितना स्मूथ हमारा बैटर तैयार हुआ है। जैसे ही आपका दूध गर्म होगा, milk powder बिल्कुल इजीली मेल्ट हो जाता है, उसके अंदर घुल जाता है, कोई भी गुठली वगैरह नहीं रहती है। अच्छी तरह से इसे लगातार चलाते रहना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। फ्लेवर के लिए यहाँ पर मैं डाल रही हूँ वन फोर्थ चम्मच इलायची पाउडर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको इलायची पसंद है तो आप डाल सकते हैं। और दो कप milk powder के लिए आधा कप डाल दी है मैंने चीनी। चीनी पाँच से छः चम्मच डाल सकते हैं आप, क्योंकि milk powder में हल्का सा मिठास होता है, इसके लिए हमें चीनी ज़्यादा नहीं डालनी है। आधा कप चीनी इनफ है। बहुत अच्छी और टेस्टी मिठाई बनकर तैयार होती है। इतना भर ही आपको मीठा डालना है। ये देखिए बॉयल आना स्टार्ट हो गया है। इस रेसिपी को बनाते समय आपको इस बात का ध्यान रखना है, इसे लगातार चलाते रहना है, क्योंकि जो ये milk powder है ये कढ़ाई से बहुत जल्दी ही चिपक जाता है। इसके लिए इसे लगातार चलाते रहना है। अगर आपके पास नॉन स्टिकी कढ़ाई है तो बहुत अच्छा है, आप नॉन स्टिकी कढ़ाई में ही बनाएं, क्योंकि इसमें कम चिपकता है। और अगर आपके पास नॉन स्टिकी कढ़ाई नहीं है, आप एलुमिनियम या फिर स्टील की कढ़ाई में बना रहे हैं, तो आपको इस रेसिपी को लो फ्लेम पर बनाना है, लगातार चलाते रहना है और लो फ्लेम पर ही आपको ये रेसिपी बनानी है, क्योंकि उसमें बहुत जल्दी ही ये milk powder चिपक सकता है कढ़ाई से और पूरी रेसिपी ख़राब हो जाती है। इसीलिए इसे लगातार चलाते रहना है। यहाँ मैंने मीडियम फ्लेम पर इस रेसिपी को बनाया है, क्योंकि मैं नॉन स्टिकी कढ़ाई में बना रही हूँ। यहाँ पर मुझे चार से पाँच मिनट हो गए हैं इसे लगातार चलाते हुए, और ये देखिए काफ़ी गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है, देख सकते हैं आप। और फ्रेंड्स, आप सभी लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस करें ऐसी इंटरेस्टिंग रेसिपी देखने के लिए।
ये देखिए लगातार चलाते रहेंगे, काफ़ी गाढ़ा हो गया है, पैन को भी छोड़ना स्टार्ट कर दिया है इस मिश्रण ने। देख सकते हैं बिल्कुल भी कढ़ाई से चिपका नहीं है, क्योंकि मैं इसे लगातार चला रही हूँ, इसके लिए कढ़ाई से नहीं चिपका है। आप इस समय इसके अंदर एक से दो चम्मच घी और डाल सकते हैं अगर आपका मिश्रण कढ़ाई से चिपक रहा है तो। नहीं चिपक रहा है तो बिल्कुल भी डालने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए बिल्कुल तैयार हो चुका है ऑलमोस्ट। एक मिनट के लिए इसे और पका लेंगे और एक मिनट के बाद गैस को कर देंगे ऑफ और इसे निकाल लेते हैं किसी भी थाली या प्लेट के अंदर। यहाँ पर मैंने प्लेट के अंदर इस मिश्रण को डाल दिया है, जो ये हमारा मीठा मावा बनकर तैयार हुआ है। अभी ये बहुत गर्म है, अभी इससे आप पेड़े नहीं बना सकते क्योंकि मिश्रण बहुत गर्म है। इसके लिए इसे हम रख देंगे आधे से एक घंटे के लिए, ताकि ये ठंडा हो जाए और आप इसे अच्छी तरह से छू पाएँ, अच्छी तरह से इसके पेड़े बना पाए। थोड़ी देर के लिए इसे छोड़ देते हैं और यहाँ पर मैंने दो घंटे के बाद इसे चेक किया है। हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है। ठंडा होने के बाद इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाता है। हाथ पर लगा लिया है देसी घी ताकि हाथ से चिपके ना, और इसे अच्छी तरह से डो फॉर्म में लाएंगे। एक बारी मल लेंगे ताकि जो हमारा ये मिश्रण है, डो है, ये बिल्कुल सॉफ्ट बनकर तैयार हो। और फ्रेंड्स, आप आंगनबाड़ी में मिलने वाले दूध से तरह तरह की मिठाई बना सकते हैं, आइसक्रीम बना सकते हैं। इसके लिए आपको मेरे चैनल पर विजिट करना पड़ेगा और वहाँ पर आपको ढेरों रेसिपी मिलेंगी। ये देखिए थोड़ा सा पोर्शन ले लिया है और इससे बनाएंगे हम पेड़े। पेड़े आप छोटे बड़े जो भी साइज आपको पसंद हो उसी से बना सकते हैं। इसको बहुत सुंदर सा डिज़ाइन देने के लिए यहाँ पर मैंने झारे का इस्तेमाल किया है, जिससे हम पूड़ी वगैरह बनाते हैं। उसी झारे से इतना सुंदर हमारा डिज़ाइन बनकर तैयार हुआ है। हल्के हाथ से प्रेस करने पर बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन बनकर तैयार होता है। एक और बनाकर दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखिए ऐसे पेड़ा बनाया और हल्के हाथ से प्रेस कर देंगे और ये कितना सुंदर डिज़ाइन बनकर तैयार है। देखिए पेड़ा मेकर से भी ज़्यादा सुंदर डिज़ाइन आपका बनकर तैयार होगा। इस तरह से जब आप बनाएंगे और ये सारे पेड़े मैंने इसी तरह से बनाकर तैयार कर लिए हैं। I hope recipe बहुत पसंद आई होगी। प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ।